नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चनल आई उसक्राशिस में कैसे हो सब समिश्वस्त मैं सजय बर्दस्त होंगे तो साथ हो आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे इंगलिस के दूसरे पांट जिसका अपनाम है एक गिफ्ट ऑप चैपल्स तो आज हम इस पांट को कंट्यूने करने वाले हैं तो चलिए बीना देरी के आज की पाट को सुरू करते हैं पहले लिखा है गो अभी यानि आप यहां से चले जाएं यह बात कौन कहते हैं यह बात किस से कहते हैं कौन कहते हैं तो यह बात रवी कहते हैं किस से कहते हैं तो यह बात रवी यह बात रवी के बेगरों कहते हैं बेगरों कहते हैं गो अभी यानि आप यहां से चले जाए माई पाती सेज यानि मेरी पाती कहती है इड़ेस टाइम यू फाउंड अनोदर हाउस तु बेग फ्रों यानि अभी है समय हो गया है आपको दूसरे घर से भिक्सा लेने के लिए बेग का अर्थ हो गया भिक्सा बेगर ओपन ही जाइस यानि पहले तो वहा है एक दम आराम से यह से आंख्य बंग कर रहा था फिर उसने आंके खोली विख एस ओपुंस आईस औंड ही वह एएस ऑफ ओफ दह जाय क्अव लwखन principle क्अवच के फ़ली पाली पहले बंग दन klein शने अंके ऊवर एक शिर्डरन को गोर नहीं इस दखा यह कौन है उसे गोड़ गोर कर देखा The ladies of his house उसने यह बात वीक वोईस में यानि आवाज कमजोर आवाज में उसने कहा रोने किसी आवाज में कहा The ladies of this house are very kind soul Kind का अर्थ हो गया दयालू Soul का अर्थ हो गया आत्मा इस घर के जो महिलाएं है वह बहुत kind है वह बहुत दयालू हात में है I have kept my body and soul together kept my body and soul together का अर्थ हो गया जिन्दा रहना और मैं उन्हीं के करण जिन्दा रहा हूँ पिसले एक हफते से पहले हमने पढ़ा था कि जो बाती है वह अटापी के साथ बाते कर रही कि थी कि यह पिसले एक महिने से यहाँ पे आ रहा है तो यह उसनों ने बताया था फिर मैं पिसले हफते से यहाँ आ रहा हूँ अब यह बात कहता है बेगर कहता है मैं पिसले हफते से यहाँ आ रहा हूँ और I cannot believe यानि मुझे विश्वास नहीं होता दे दे वुट्रन मी आवे यानि वह मुझे वापस बेश देंगे He raised his voice यानि उसने अपनी आवाज उपर उठाई और कहा अम्मा अम्मा ओ यानि उससे विश्वास नहीं हो रहा था कि वह मुझे वापस बेश देंगे इसलिए उसने फिर से अपनी आवाज उपर उठाई सेड His weight might be यानि उसकी आवाज सेड थी बट इसलिए वाट यानि उसकी आवाज दुख भरे थी पर वह उसकी आवाज कमजोर नहीं थी सटले इसलिए करत हो गया निश्चित इसके बारे में हमने पहले पार्ट में पढ़ा था एक साइटेन किंग था यानि इसचित किंग था आवने यहाँ पढ़ा था फिबल एने अगर थो गया कमजोर इट बेगन इन एस डीप स्टोग रंबल सम्वेर इन इस वेर्थली बैली बैली एंड कैम बंड आउट ओफ इस माउथ विद इस फ्यू रिमेंग तीच स्टेन ब्राउंड विद बेटल चुएंग अनि यहाँ आवाद उसकी आवास से बता रहा है कि इसके आवास कैसी थी तो उसकी आवास गहराई से आ रहे थी वो रंबल रंबल क्या होता है रंबल जब हमें भूख लगती है तो हमारे पेट से गुरगुर करके आवाज आती है तो यहाँ आवास उसकी पेट से आ रहे थी वो पेट से वहाँ निकलकर मुह में आ रहे थी तो यहाँ आवास मुह से वह पोल रहा था विट इस फ्यू रिमेंग रिमेंग यानि उसके कुछ बच्चे कुछ दांतों से आ रही थी टीथ इस्टेंड ने ड्राउन वीथ बेटल चोई उसके दांत है उस पर धब्बे लगे थे किसका दब्बे लगे थे क्योंकि वह सुपारी चबाता है चोई का जोगा चबाना बीटल कार जोगा सुपारी तो उसके दांतों पर धब्बे लगे थे रवी टेल हिम डेर इस नथिंग लेफ्ट इन दक्कीश है रवी आप उसे कह दो गर के किचिन में कुछ नहीं बता यह बात कौन कहता तो यह बात रोकोमनी कह रही है कि रवी आप उसे क जह दीजिए कि यहां घर में खाने के लिए कुछ नहीं बचा है कोल्ड रुकोमनी यानि रुकोमनी कहती है एंड ही नोट तो कम अगें टेल रवी हिम अनि अब उसे कह दो और उसे कह दो कि वह दुबारा यहां नहीं आए कि आप उसे दुबारा भेज़तों कि घर में कुछ नहीं पचा है और वहां वापस नहीं है वह परिशान होकर कहती है रवी डिट नोट है तो रिपीट इट आल टुदे पेगर यानि रवी उसे रिपीट कर पाता उससे पहले इससे पदा दे रहा था रवी को रिपीट करन लवी और बेगर पास-पास में खड़ती और रुकोमनी के आवाज है तो जब बेगर को आवाज सुनाई देगी तो रुकोमनी को भी आवाज सुनाई देगी तो यह होगा इसका कार्ण क्योंकि उसे दुबारा पताने कि जरूहत ही नहीं पड़ी यानि यह बात पूरी अंडर ट्री के नीचे हुई पेड के नीचे हुई यह बात पूरी और वह आवाज सुना एजी ली था एकदम एजी था यानि बेगर है वह पहले ऐसे बैठा था फिर खड़ा हो गया और उसने साइब करतो होगा आह की सांस लेना उसने कहा आह इसे आह की सांस ली और अब दुबार काता है I will go I will go यानि मैं जाता हूं मैं जाता हूं इसेट वेरली वेरली गार्थ होगा टायडली टायडली हमनी सिक्स ख्लास में पहले चेप्टर में पड़ा था टायडली गार्थ होगा ठका हुआ यानि उसकी आवाज आई विल गो आई विल गो ऐसे वह बात करता है only let me have a rest here under this tree यानि मुझे सिर्फ मैं जाता हूँ मैं जाता हूँ मुझे सिर्फ इस पेड के नीचे आराम करने दू the sun is so hot यानि जो सूरी है जो सन है वह बहुत गरम है and the tar is melted on the room तार क्या होता है तो जब सड़क बनती है तो उसके उपर तार लगा जाता है जिसका तार है वह उससे पूरी जमा लेता है और वह सूरी गर्मी के करन वह पिगल कोई जाता है तो वह तार है वह पिगला हूँ मेल्टेट कर्थ हो गया है तार है वह पिगल गया है और the sun is so hot यानि और सूरी है बहुत गरम है कि माय फीट और ओलृडडि ब्लिस्ट तर्झाञ आनि मेरे पाउँ यहां ले भीट हो गया है सिंगुलर हो cryинки फुट है दो पाउव भी इसकी बात है और फुट हो गया एक पाचि आफोद की बीश की बात यानि मेरे पाउँ यह सुच्ट्र लगे हैं यह हैं पहले पार्ट में पढ़ा हाथ आगी करना उसने अपना पेर आगी किया पहले चेप्टर में जिसका नाम है त्री को संदों इसमें हमने पढ़ा आगी चेंदा की राज हरमच अपना हाथ स्टैच किया और आगी किया पां का लेनेक लिए इसक अपना हाथ आगी किया ये इसप्टेश्ट्री तो लाड़ फिलिंग बिश्टर्स ने सोल सोफ ये फेट ये उसुनि अपना पाउं आगे किया और वहां पर उसने अपना पां आगे किया तो वहां पे उसके पेर पे पिंक अ-कलाइ के धब्पे हैं उसके पास बेर फिट यानि नंगे बेर कार्थ हो गया नंगे फिट कार्थ हो गया पांग यानि उसके पास चपल नहीं है अब मृदू कहती है I suppose she does not have the money to buy चपल नि मृदू नहाँ पे आवाज धीरे आशी आवाज में कहती है मीना और रवी को कि मुझे लगता है इनके पास पेसे नहीं होगे विट्व विट्व धीरे से कहती है विट्व धीरे से कहती है Have you got an old pair in the house somewhere क्या आपको पता है इस घर में एप पेर यानि जोडी ओफ सूस यानि यहाँ पे आपको पता है पेर यानि एक चपल यानि एक जोडी चपल का आपके पता है इस घर में है कहां पर अब रवी कहता है I don't know यानि मुझे नहीं पता है इस कहां पर है Mine are too small, two feet, hit feet यानि मेरे पाउं है उसके पाउं से बहुत छोटे हैं और नहीं तो और I did have given them to him और अगर मेरे पाउं बड़े होते तो मैं उन्हें अपनी चपल दे देता है and if his feet were that Mridu and Meena big यानि उसके पाउं मेरे पाउं से भी बड़े हैं the beggar was sacked out his upper cloth यानि उसने अपना upper cloth जड़काया and जिस पर वह बेटा था अराम कर जिस पर वह बेटा था उसने अपना upper cloth जड़काया उसने अपना upper cloth खड़काया and tightening ही छोट दोती और उसने अपने दोती टाइट की दोती गार्थ होगा वेस्थी he rest his eyes and looked fearfully at the road यानि उसने पहले उसने आंके बंद कर ली थी पहले उसके आंके नीचे थी फिर उसने अपने आंके उपर कर ली और looked fearfully यानि उसने देखा fearfully fearfully का earth हो गया डर की बाहरा सी यानि उसने डरा डरा से कहा उसके डरा डरा से देखा उसने रोड की तरफ gleamed in the afternoon heat यानि वह है जो तार है वह है afternoon heat से चमक रहा था ग्लिम्ड का earth हो गया sign यानि चमक तो वह है चमक रहा था तो आज के वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगी मिलते हैं हमारे गले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भार्थ जागी इंद हाराय फीडो उचनाय ठासमांग मेराय भाथ पाताल मुतक प्ष्वार्र करेंगी मलते हाय संभाथ एतनाय गारिए जिकर मोर्य मृत्त मृत्त पढ़ेंगी मीलते हाय पढ़ेंगी मेरे वीडियो मेरी प्र्रा पम्र उचनाय घराथ खस्में नकाराय क्रमा शिवाय विद्याय शुद्धाय देगंबराय खस्में नकाराय क्रमा शिवाय